अगर Nitrogen है तो Nitrogen ने बनाया होगा साइनाइड। हाँ, साइनाइड में क्या कर, टेस्टिंग होती है, ढेर सारा फेरस सल्फेट डाल दीजिए। अच्छा, तो क्या होगा उससे? फेरस आयंस साइनाइड से रिएक्ट करेंगे, बहुत फेवरेबल रिएक्शन होता है, बना देता है फेरोसाइनाइड। ठीक है, अब कुछ बूंदे फेरिक के डाल दीजिए, उससे क्या होगा? जैसे आप कुछ बूंदे फेरिक के डालेंगे, आप या तो फेरिक आयन सीधे ऊपर से डाल दीजिए, या फिर लोग कहते हैं कि कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड की एक आध बूंद डाल दीजिए, क्यों? वो भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। सस्ती है, इसके स्थान पर नाइट्रिक एसिड भी डाल सकते थे, वो भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ही था, जो भी है व्हाटएवर आपने, और या डायरेक्ट फेरिक डाल दिया। ठीक, एक चीज बोलो, तीन चीजें बता रहे हो आप। अलग-अलग क्वेश्चंस में लोग कुछ भी दे देते हैं, एग्जामिनर कुछ भी पूछ लेते हैं। मुद्दे की बात है, हमें फेरिक आयन चाहिए। आपने सॉल्यूशन में फेरस टपकाया था, हाँ, और अब ये जो FeCN6 बन गया है तो बन ही गया है, मत भूलिएगा। इसके अलावा साथ में कुछ एक्स्ट्रा फेरस आयंस भी सॉल्यूशन में पड़े हुए हैं। अगर आप इन्हें ऑक्सीडाइज करके फेरिक कर दें, जैसा कि सल्फ्यूरिक एसिड डाला है, या ऊपर से डायरेक्ट एक्स्ट्रा फेरिक डाल दे, कोई परवाह नहीं, हमको डाल दीजिए, उससे भी बढ़िया चल जाएगा काम। उससे क्या होगा? उससे नीला रंग दिखाई देगा। क्या? जी हाँ, prussian-blue। ये क्या है? FeCN6 4- माइनस आप बना चुके थे। फेरिक आयन आप लाइए, क्या होगा? कंपाउंड बनाएंगे, चरण एक्सचेंज, Fe4 FeCN6 whole thrice. तक खतरनाक है ये, जी हाँ, थोड़ा बहुत पानी शानी भी एक्स्ट्रा आएगा, और पूरी तौर पे कंपाउंड कहलाता है prussian-blue। अच्छा, prussian-blue, जी हाँ, prussian-blue नाम है उसका। नीले रंग का एक शेड है, उसको prussian-blue बोलते हैं। अगर ये दिख गया, इसका मतलब है साइनाइड बना था, इसका मतलब है Nitrogen अवश्य थी organic compound में। This is a classical confirmatory test for nitrogen in Lassaigne test. अब एक बार देखते हैं लेसाइनिस टेस्ट को, फिर से रिवाइज कर लेते हैं। Nitrogen के लिए फ्रेशली प्रिपेयर्ड फेरस सल्फेट है आपके पास, बहुत बढ़िया है। इसी में आपने, आ, ओरिजिनल मिलाया और साथ में सल्फ्यूरिक एसिड से इसको एसिडिफाई किया, ऑक्सीडाइज करने के लिए कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड है, एक आध ड्रॉप भी चल जाएगी। गर्म कर लीजिए, सुंदर नीला रंग अगर प्रकट हो जाता है, इनफैक्ट ब्लू कलरेशन या ब्लू पीपीटी कुछ भी आ सकता है, वो है Fe4 FeCN6 whole thrice dot X H two O. और ये क्या है? ये Nitrogen का कंफर्मेटरी टेस्ट है। जैसे ही आता है आप कह सकते हैं कि organic compound में पक्का Nitrogen थी। कितनी थी ये क्वालिटेटिव से नहीं क्वांटिटेटिव से आएगा, थी Nitrogen, ये पता लगा सकते हैं। और Sulphur, Sulphur का भी यही हाल देखिए। दो टेस्ट है, एक है बहुत ही क्लासिक lead acetate test जो ज्यादा सिंपल है, और एक है फैशनेबल sodium nitroprusside test. दोनों ही आसान से हैं, आइए देखते हैं।
Lead acetate test में क्या करेंगे आप? आपके पास है फ्यूजन एक्सट्रैक्ट, ठीक है, आप उसमें लेड एसिटेट डालें। अ, sodium ions, sorry sulphide ions और लेड आयंस की एक बड़ी खासियत है, एकदम शाइनिंग ब्लैक चमचमाते काले रंग का पीपीटी आएगा आपको, किसका? पीबीएस का, ठीक है। अ, चाहे तो लेड एसिटेट पेपर ले सकते हैं, एक फिल्टर पेपर लें, लेड एसिटेट के सोल्यूशन में घुमा लें या डुबो लें और फिर उसको, अ, एक्सपोज करें किससे? अ, अपने उस, अ, लेसाइनिज एक्सट्रैक्ट से। आप देखें एकदम बढ़िया शाइनिंग ब्लैक कलरेशन अगर आ गया कागज के ऊपर, पीबीएस है। कोई और पहचान है पीबीएस की? एक छोटी सी पहचान और है, ये तो ब्लैक है, इसी पर एक बूंद एच टू ओ टू डाल दीजिए, वो ब्लैक से व्हाइट हो जाएगा। क्यों? वो P B S O four बन जाएगा। अगर कभी लोगों को शक होता है कि पता नहीं है वो है या नहीं, तो एक, एक ड्रॉप एच टू ओ टू की डाल के फर्दर कंफर्म कर सकते हो। Black ppt टर्न्स व्हाइट है, इसका मतलब पीबीएस था, इसका मतलब, आ, कि वो सल्फाइड आयंस का टेस्ट कंफर्म हो गया है। ऐसे पहचानते हैं सल्फाइड को। यहां देखिए lead acetate test, लेसाइनिस एक्सट्रैक्ट है, बिल्कुल उसी में आपने एसिटिक एसिड डाला ताकि थोड़ा उसको एसिडिफाई कर सके। अच्छा, और फिर, और फिर उसमें टपका दिया लेड एसिटेट। वाह, क्या होगा? मस्त black ppt आएगा पीबीएस का। अगर एक बूंद एच टू ओ टू डाल देंगे तो वो व्हाइट भी हो जाएगा। That's it. Sodium nitroprusside test क्या था? पहले तो ये जान लीजिए sodium nitroprusside होता क्या है। Na two F E C N five N O, iron के साथ पांच साइनाइड और एक एनओ लगी हुई है, ये होता है sodium nitroprusside. दिखता कैसा है? ये येलोइश ब्राउन कलर का दिखता है सॉल्यूशन। अच्छी बात है। और, और जैसे ही आप उसमें सल्फाइड डालेंगे आप पाएंगे इट टर्न्स वायलेट, वो बैंगनी रंग का हो जाता है। बहुत ही सेंसिटिव टेस्ट है। सल्फाइड अगर पीपीएम क्वांटिटीज में भी होता है, बहुत सूक्ष्म मात्रा में भी होता है, तो भी बहुत साफ साफ ही टेस्ट आ जाता है। वैज्ञानिक बहुत पसंद करते हैं इसी कारण से इस टेस्ट को। कौन सा? Sodium nitroprusside test. Nitroprusside क्या है? वही F E C N five N O, ये नाइट्रोप्रुसाइड है, राइट? ठीक है। This indicates the presence of sulphur. तो बच्चे लोग, ये तो टेस्ट था nitrogen और Sulphur का। अगर nitrogen है और Sulphur नहीं है, और अगर Sulphur है और nitrogen नहीं है तब।
लेकिन अगर Nitrogen और Sulphur दोनों हैं तो एक गड़बड़ हो सकती है, हो सकता है ऊपर वाले दोनों टेस्ट ना आए। अच्छा, फिर क्या करना होगा? एक बूंद उसमें neutral FeCl3 की टपकाओ लेसाइनस एक्सट्रैक्ट में। क्या करेगा वो? अगर Nitrogen और Sulphur दोनों ही उपस्थित हैं तो वो आपस में निश्चित जुड़कर बना लेंगे एस सी एन माइनस या Thiocyanate, और जैसे ही फेरिक कलर आएगा या फेरिक की एक ड्रॉप भी आएगी, खून का रंग आ जाएगा, ब्लड रेड कलरेशन। अच्छा, कैसे? neutral FeCl3 कैसा होता है? येलो। Thiocyanate कैसा है? कलरलेस। येलो कलरलेस में खूनी लाल रंग दे देंगे, दे देते हैं। और ये बिल्कुल कंफर्मेशन है इस बात का कि एन और एस दोनों ही उपस्थित थे उस organic compound में। ये देखिए, लेसाइनस एक्सट्रैक्ट है, उसमें हमने मिलाया थोड़ा सा डाइल्यूट HCl ताकि उसको एसिडिफाई कर सके। Not a big deal. फिर क्या करेंगे? फिर आपने उसमें मिक्स किया जस्ट केयरफुली थोड़ा सा FeCl3, एक दो बूंद, और अगर एकदम ब्लड रेड कलरेशन मस्त आ जाता है, यहाँ तो हल्का दिखा रहे हैं लेकिन एकदम गहरा मस्त कलरेशन आता है, आप कह सकते हो Thiocyanate आयंस निश्चित बन गए थे इस सोल्यूशन में। ऐसे आता है Nitrogen और Sulphur का कंबाइंड टेस्ट। अलग से Nitrogen साइनाइड बनाएगी, अलग से Sulphur सल्फाइड बनाएगा, जो नाइट्रोप्रोसाइड या lead acetate से चेक होगा। और अगर एन और एस दोनों साथ साथ हैं तो फेरिक आयंस डाल दीजिए, neutral FeCl3 डालते ही एकदम खूनी लाल रंग ब्लड रेड कलरेशन ऐसा आ जाएगा। That's it.